सबक। एक पिता ने बड़े ही लाड़ प्यार से अपनी बेटी को पाल पोस कर बड़ा किया, उसे अच्छी शिक्षा और संस्कार दिए। समय आने पर पिता ने अपनी पुत्री का विवाह कर उसे विदा भी करने लगा। विदाई के समय पिता ने अपनी बेटी को गले लगाते हुए कहा कि बेटी, हमारी रीत ससुराल में नहीं चलेगी, इसलिए वहाँ पर जाकर वहाँ के बड़े बुजुर्गों से वहाँ के तौर तरीके और रीति रिवाज सीखना। बेटी जब ससुराल में पहुँची तो उसने देखा कि ससुराल में उसके पति के अलावा उसकी सासू माँ और एक दादी सास भी थी। ससुराल में जब बहू को कुछ दिन बीत गए तो उसने देखा कि उसकी ससुराल में उसकी दादी सास का बहुत ही अपमान और तिरस्कार हो रहा है। अपमान की हद तो तब हो जाती है जब उसकी सास उसकी दादी सास को गालियाँ देती थी, उन्हें ठोकर मारती थी और उन्हें खाने को कुछ भी ना देती थी, उन्हें कई दिन तक भूखी रखती थी। जब बहू यह देखती तो उसे बहुत ही बुरा लगता। उसे अपने पिता के द्वारा दिए गए संस्कार याद आ गए। उसे अपनी दादी सास पर बहुत दया आई। उसने सोचा कि जिस घर में बड़े बूढ़ों का अपमान होता है वह घर नरक के समान होता है। मुझे अपनी दादी सास के लिए कुछ ना कुछ अवश्य करना चाहिए। फिर उसने सोचा कि यदि वह अपनी सास को समझाने का प्रयत्न करेगी तो हो सकता है कि उसकी सास भी उसके साथ भी ऐसा ही बर्ताव करना शुरू कर दे। इसलिए उसने स्वयं ही अपनी दादी सास की सेवा करने का सोचा। अब वह प्रतिदिन घर का काम खत्म करके दादी सास के पास बैठकर उनके पैर दबाती थी। जब उसकी सास ने देखा कि यह दादी सास के पास बैठकर उनके पैर दबाती है, उनकी सेवा करती है, तो उसे अपनी बहू का यह बर्ताव बिल्कुल भी अच्छा नहीं लगा। एक दिन उसने अपनी बहू को बुलाया और पूछा कि तुम दादी सास के पास क्यों बैठती हो? बहू को पता था कि एक दिन उसकी सास उससे ज़रूर यह प्रश्न पूछेगी। तब उसने अपनी सास से कहा कि माँ जी, मैं घर का सारा काम खत्म करके दादी सास के पास बैठ जाती हूँ ताकि उन्हें अकेलापन महसूस ना हो। आप बताइए, घर का कुछ काम रह गया हो तो मैं उसे अभी निपटा देती हूँ। सास बोली कि काम तो कुछ भी नहीं है, पर दिन भर अपनी दादी सास के पास बैठना मुझे तुम्हारा अच्छा नहीं लगता। बहू ने अपनी सास की बात को ध्यान से सुना और कहा कि माँ जी, मेरे पिताजी ने सदैव मुझे यही सिखाया है कि अपने घर में हमेशा अपने बड़े बुजुर्गों की सेवा करना और उनका ध्यान रखना चाहिए, और मैं दादी सास के पास बैठकर उनसे यहाँ की रीति रिवाज सीख रही थी कि आप उनके साथ कैसा बर्ताव करती हैं, किस तरह उन्हें खाना देती है।
तभी सास बोली कि क्या तू भी मेरे साथ ऐसा ही करेगी? बहू सास के इसी प्रश्न के इंतजार में थी। बहू ने कहा, माँ जी, मेरे पिताजी ने मुझे ससुराल में बड़े बुजुर्गों के पास बैठकर उनके घर के रीति रिवाज सीखने को कहा था। यदि इस घर के रीति रिवाज बड़ों का अपमान करना और तिरस्कार करना है तो मुझे भी यह रीति रिवाज अवश्य मानने पड़ेंगे। बहू का उत्तर सुनकर सासू माँ को अपने भविष्य की चिंता सताने लगी। उसने सोचा, जैसा व्यवहार मैं अपनी सास के साथ करूंगी वैसा ही मेरी बहू भी सीखेगी, फिर वह भी मेरे साथ वैसा ही व्यवहार करने लगेगी। उसकी सास दिन भर इसी विचार में रहती। अगले दिन बहू ने घर के एक कोने में ठीकरी, खाना खाने का मिट्टी का एक बर्तन इकट्ठा करने शुरू कर दिए। घर के कोने में इतनी सारी ठीकरी देख सासू ने बहू से ठीकरी इकट्ठा करने का कारण पूछा। बहू, तुमने यह इतनी सारी ठीकरी क्यों जमा की है? बहू ने बड़ी ही विनम्रता से कहा, माँ जी, आप दादी सास को ठीकरी में ही भोजन देती हैं, इसलिए मैंने सोचा कि बाद में ठीकरी मिले ना मिले, इसलिए अभी से आपके लिए ठीकरी जमा कर देती हूँ। बहू का उत्तर सुनकर सास बहुत ही घबरा गई और उसने पूछा, तुम मुझे ठीकरी में ही भोजन परोसेगी क्या? बहू ने कहा, माँ जी, मेरे पिताजी ने कहा था कि यहाँ के रीति रिवाज वहाँ नहीं चलेंगे, वहाँ के रीति पूरी तरह से अलग होगी। अब जो यहाँ की रीति है मुझे वैसे ही तो करना होगा। बहू की बात सुनकर सास ने कहा, यह यहाँ की रीति थोड़े ही है, तू अब अपनी दादी सास को थाली में भोजन दिया करना। बहू सास की बात सुनकर बहुत ही प्रसन्न हुई। बहू की चतुराई से अब दादी सास को थाली में भोजन मिलने लगा। अगले दिन बहू ने देखा कि सबके खाना खाने के पश्चात बचा हुआ खाना दादी सास को दिया जाता था। बहू खाने को गौर से देखने लगी। बहू के इस तरह गौर से देखने पर सास ने पूछा कि बहू, क्या देख रही हो? बहू ने कहा कि सीख रही हूँ कि बूढ़ों को इस घर में क्या खाने को दिया जाना चाहिए। बहू की बात सुनकर सास ने घबराकर कहा कि बहू, यह इस घर की रीत थोड़े ही है, कल से तू दादी सास को सबसे पहले भोजन दिया करना। बस अगले दिन से ही दादी सास को सबसे बढ़िया भोजन मिलने लगा। धीरे धीरे बहू ने अपनी सास की सारी बुरी आदतों को बदल दिया।
यदि बहू अपनी सास को उपदेश देती कि उन्हें अपने बड़े बूढ़ों के साथ ऐसा बुरा व्यवहार नहीं करना चाहिए तो सास उसकी बात कभी नहीं मानती। इसलिए आज की युवा पीढ़ी को चाहिए कि उपदेश देने की बजाय उसे स्वयं के आचरण में उतार कर सुधार लाया जाए। वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक और शेयर कीजिए। वीडियो को अंत तक देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।